हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ अपडेट है, उस पर बात करते हैं। तो पहली अपडेट जो है वो भारत में कमर्शियल इंटरनेशनल शेड्यूल फ्लाइट को लेकर है, यानी नॉर्मल फ्लाइट को लेकर है, जिस पर अभी भी पाबंदी लगी हुई है तीस नवंबर तक। इस संबंध में संसदीय समिति ने एविएशन मंत्रालय से, यानी विमानन मंत्रालय से कई सारे सवाल पूछे थे और इसके बारे में कहा था कि फ्लाइटें अब जल्द से जल्द शुरू होनी चाहिए, जो नॉर्मल फ्लाइटों पर पाबंदी लगी हुई है वो पाबंदी हटनी चाहिए। इस संबंध में अब भारत के विदेश मंत्री S जयशंकर ने एक्सपो 2020 दुबई में इस बात की तस्दीक की है कि आने वाले दिनों में नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटें शुरू हो सकती हैं और जो पाबंदी लगी हुई है वो पाबंदी हट सकती है, क्योंकि संसदीय समिति के सदस्यों ने इसकी मांग की थी कि फ्लाइट पर पाबंदी लगी होने की वजह से फ्लाइट की टिकट बहुत महंगे चल रही हैं, जिसकी वजह से यात्रियों को भारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। इसलिए अब फ्लाइट से पाबंदी हटनी चाहिए। तो अब भारत के विदेश मंत्री ने एक्सपो 2020 दुबई में कहा है कि भारत पाबंदी हटाने के बारे में विचार कर रहा है और पाबंदी हटाई जाएगी आने वाले दिनों में। लेकिन पाबंदी कब हटाई जाएगी दोस्तों, इसके बारे में कुछ नहीं कहा गया है। क्या अगले महीने यानी दिसंबर से पाबंदी हटा ली जाएगी या फिर जनवरी से हटाई जाएगी, ये नहीं कहा गया है। लेकिन ये कहा गया है कि पाबंदी हटाने के बारे में विचार किया जा रहा है। अगली अपडेट दोस्तों डोमेस्टिक फ्लाइट में खाना से संबंधित है। तो कोविड 19 की दूसरी लहर में 15 अप्रैल 2021 से डोमेस्टिक फ्लाइट में खाना देना बंद कर दिया गया था। जो भी फ्लाइटें दो घंटे से कम के समय की होती थी उसमें खाना देना बंद कर दिया गया था। तो अब स्वास्थ्य मंत्रालय ने सिविल एविएशन मंत्रालय से कहा है कि अब आप खाना देना शुरू करिए, कोई समस्या नहीं है। तो अब दोस्तों आने वाले दिनों में आपको डोमेस्टिक फ्लाइट में जो दो घंटे से कम की फ्लाइटें होंगी उसमें आपको खाना भी मिलने लगेगा। संसदीय समिति ने भी खाना देने की मांग की थी कि जो दो घंटे से कम की फ्लाइटें अब आप उसमें खाना देना शुरू करिए। तो अब स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी सिविल एविएशन मंत्रालय से कहा है कि खाना देना शुरू करिए। तो दोस्तों आने वाले दिनों में आपको खाना मिलने लगेगा। अगर आप दो घंटे से कम का सफर करते हैं फ्लाइट में तो आपको खाना भी मिलेगा। अगली अपडेट दोस्तों रैपिड पीसीआर टेस्ट को लेकर है। रैपिड पीसीआर टेस्ट उन सभी के लिए जरूरी होता है जो लोग इंडिया से दुबई यूएई के लिए ट्रेवल करते हैं। इंडिया के एयरपोर्ट पर ही आपको छह घंटे के अंदर, फ्लाइट से छह घंटे के अंदर ही आपको रैपिड पीसीआर टेस्ट भी कराना होता है। किसी एयरपोर्ट पर तीन हजार चार्ज है, किसी एयरपोर्ट पर चार हजार चार्ज है। इसको खत्म करने के लिए दो दिन पहले ही भारत के विदेश मंत्रालय ने चर्चा की थी कि रैपिड पीसीआर टेस्ट खत्म करने के लिए यूएई के साथ में बातचीत की जाएगी। तो अब दोस्तों जो अपडेट आई है उसमें भारत के जो राजदूत हैं यूएई में पवन कपूर, उन्होंने यूएई के अथॉरिटी के साथ में, अधिकारियों के साथ में बातचीत की है कि रैपिड पीसीआर टेस्ट की अनिवार्यता को समाप्त किया जाए भारत से आने वाले यात्रियों के लिए। तो दोस्तों इस पर आने वाले दिनों में रैपिड पीसीआर टेस्ट पर अपडेट आ सकती है और रैपिड पीसीआर टेस्ट यूएई खत्म कर सकता है। इसके संबंध में भारत के राजदूत ने अपडेट दी है कि बातचीत हुई है यूएई के साथ में। अब देखना है दोस्तों कि यूएई रैपिड पीसीआर टेस्ट की अनिवार्यता को कब खत्म करता है, क्योंकि रैपिड पीसीआर टेस्ट बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, बहुत ज़्यादा महंगा है और बहुत सारे लोग इस पर सवाल भी उठा चुके हैं कि रैपिड पीसीआर टेस्ट को खत्म किया जाना चाहिए, क्योंकि 48 घंटे के अंदर जब वो आरटीपीसीआर टेस्ट की निगेटिव रिपोर्ट दे रहे हैं फिर रैपिड पीसीआर टेस्ट की कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए रैपिड पीसीआर टेस्ट को भी अब खत्म कर दिया जाए। तो इस संबंध में दोस्तों अपडेट आई है कि भारत ने यूएई के साथ में बातचीत की है कि रैपिड पीसीआर टेस्ट को अब खत्म कर दिया जाए। अगली अपडेट दोस्तों पीसीआर टेस्ट को लेकर है। तो इंडिया ने पांच साल से कम उम्र के बच्चों के लिए पीसीआर टेस्ट की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया है। ना तो उन्हें प्री पीसीआर टेस्ट की जरूरत पड़ेगी और ना ही उन्हें पोस्ट पीसीआर टेस्ट की जरूरत पड़ेगी, यानी ट्रेवल करने से पहले भी उन्हें पीसीआर टेस्ट कराने की कोई जरूरत नहीं है और जब इंडिया में आ जाएंगे तब भी उन्हें पीसीआर टेस्ट कराने की कोई जरूरत नहीं है। दोनों तरह के टेस्ट से मुफ्त कर दिया गया है उन बच्चों को जिनकी उम्र पाँच साल से कम है। बहरहाल दोस्तों ये आज की कुछ अपडेट थी। कोवैक्सीन को लेकर अभी आगे अपडेट नहीं है, सऊदी अरब को लेकर या इसके अलावा कुवैत को लेकर, कतर को लेकर और दुबई को लेकर अभी भी बहुत सारे देशों ने कोवैक्सीन को मान्यता नहीं दी है, लेकिन उम्मीद है कि आने वाले दिनों में धीरे धीरे सारे देश मान्यता देंगे।